का। विष्णु, अगर मैं बात करूं तो सर्दी का सितम इस वक्त राजस्थान के लोगों को साफ तौर पर झेलना पड़ रहा है, क्या कहना है मौसम विभाग का?
देखिए, पूरे प्रदेश भर में कड़ाके की ठंड पड़ रही है। राजस्थान के अधिकतर जो शहर हैं उनमें टेम्परेचर पाँच डिग्री से नीचे पहुंच चुका है। राजधानी जयपुर की अगर बात करें तो बीती रात आ, सीजन की सबसे सर्द रात 3.8 डिग्री सेल्सियस जो तापमान है वो राजधानी का दर्ज किया गया।
हम्म।
आपने मौसम विभाग की बात की तो मौसम विभाग ने अलर्ट जारी किया है कि आने वाले 48 घंटों तक पूरे प्रदेश में शीतलहर चलेंगी, ठंड का जो स्तर है और बढ़ेगा, टेम्परेचर नीचे जाएगा।
जी।
देखिए, इस सर्दी को देखते हुए कहीं ना कहीं जो स्कूल के बच्चे हैं उनको कलेक्टर ने राहत दी है, जो छुट्टियां हैं वो बढ़ाई हैं।
हाँ।
अब मंडे से स्कूल खुलने की बात की जा रही है, लेकिन अगर सर्दियां और बढ़ी, सर्दी और कड़ाके की ठंड में तेजी हुई तो छुट्टियां और बढ़ाई जा सकती हैं। साथ ही देखिए, कई जो ट्रेनें हैं वो इसकी वजह से, कोहरे की वजह से डिले हो रही हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं कोहरा पूरे प्रदेश भर में पड़ रहा है। शहर के प्रदेश के तमाम शहरों में जो शहर हैं वो कोहरे की चादर में लिपटे हुए हैं।
हाँ।
साथ ही जो एयर ट्रैफिक है उस पर भी कहीं ना कहीं फर्क को, कोहरे की वजह से पड़ रहा है। लोग लोगों को खासा परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है, क्योंकि देखिए जो पूरे प्रदेश में जो ठंड है वो लगातार पड़ रही है। अगर प्रदेश के जो हिल स्टेशन है जैसे माउंट आबू, फतेहपुर, ऐसी जगहों की अगर बात की जाए तो वहाँ टेम्परेचर लगातार जीरो से नीचे जा रहा है, जो कि कहीं ना कहीं हार्ड कपाने वाली सर्दी है वो पूरे प्रदेश में पड़ रही है। जी
ठीक है विष्णु, अगर हो सके तो चाहूंगी कि आप जरा अपने आसपास का भी एनवायरनमेंट दिखाएं कि किस तरीके से वहां पर इस वक्त आ, मौसम बना हुआ है, क्योंकि आ, इस वक्त मैं जो तस्वीरें नजर देख रही हूं आपके पीछे, हल्की धूप भी शायद निकल रही है।
देखिए, मैं तस्वीरें आपको दिखाना चाहूंगा। आप आ, आ, हाल फिलहाल जो है राजधानी जयपुर में धूप निकली, धूप का स्तर है वो ठंड की वजह से जो धूप है वो कहीं ना कहीं बेअसर नजर आती है, क्योंकि जो सर्दी का सितम प्रदेश में चल रहा है उसकी वजह से तमाम जो शहर है वहाँ जबरदस्त ठंड पड़ रही है और जो सूरज की जो तपिश है वो कहीं ना कहीं कम पड़ रही है, क्योंकि सर्दी लगातार प्रदेश में बढ़ती जा रही है। इस वजह से जो तमाम लोग हैं वो अलाप का सहारा ले रहे हैं। पूरा जो जीव, जीव, जीवन है वो अस्त व्यस्त नजर आता है, क्योंकि देखिए जो लगातार जो टेम्परेचर गिर रहा है वो कहीं ना कहीं परेशानी का सबब लोगों के लिए बना हुआ है। तमाम जो इंतजामात हैं प्रशासन की ओर से वो भी किए गए हैं, रैन बसेरे खोले गए हैं, रैन बसेरों में जो जो बेघर लोग हैं उनको वहां तक पहुंचाया जा रहा है। तमाम इंतजामात किए गए हैं, लेकिन जो सर्दी का सितम है वो कहीं ना कहीं अभी मौसम विभाग ने जिस तरह से कहा कि आने वाले और दिनों में जो 48 घंटे के लिए तो अलर्ट जारी किया है, लेकिन उसके बाद भी अभी ठंड से जो राहत मिलने के आसार नजर नहीं आते हैं। जी
ठीक है, अगर आ, मैं बात करूं तो जो लोग देर रात तक रहते हैं गश्त के दौरान, विष्णु, अक्सर देखने को मिलता है वो रात के ठंड में कहीं ना कहीं बीमार हो जाते हैं और इस तरीके की दिक्कतें होती हैं, क्योंकि कई प्रदेश ऐसे हैं जहां पर सरकार की तरफ से आ, कुछ किलोमीटर के दायरे पर अलाव की व्यवस्था की गई है। क्या ऐसे कोई इंतजाम आपको जयपुर में नजर आते हैं?
देखिए, जयपुर में अलाप और हीटर्स वगैरह की जो व्यवस्था है वो रैन बसेरों में की गई है, क्योंकि जो बेसहारा लोग हैं वो वहां जाकर रात गुजार सकें, इस वजह से तमाम इंतजामात वहां पर किए गए हैं।
जी।
शहर में करीब एक दर्जन से अधिक जो रैन बसेरे हैं वो चल रहे हैं। जो स्थायी रैन बसेरे थे उनमें भी तमाम व्यवस्था की गई है, साथ ही कुछ अस्थायी रैन बसेरे भी बनाए गए हैं।
हम्म हम्म।
और जहाँ तक जो रात की बात की जाए तो रात को राजधानी जयपुर सहित प्रदेश के तमाम जो शहर हैं वहाँ जबरदस्त ठंड पड़ रही है, जिसके कोहरा पूरी रात रहता है, सुबह तक भी कोहरा छटने का नाम नहीं लेता, क्योंकि कहीं ना कहीं देखिए मौसम की वजह से स्वाभाविक तौर पर बीमारियां भी बढ़ती हैं।
हम्म हम्म।
उसको लेकर भी जो तमाम जो जिले हैं उनके अस्पतालों में व्यवस्थाएं की गई हैं, अलग से डॉक्टर्स लगाए गए हैं।
बिल्कुल।
मौसम की जो तमाम बीमारियां जो सामने आ रही हैं उनको लेकर तमाम इंतजामात किए हैं। साथ ही जो जो चिकित्सा विभाग है दे रहा है, क्योंकि कहीं ना कहीं जो देखिए कोरोना का भी संकट अब वापस से प्रदेश में लौटने लगा है, तो लोगों को हिदायत दी जा रही है कि कम से कम घर से बाहर निकले, सावधानी बरतें।
हम्म हम्म हम्म।
इस ठंड के मौसम से तभी बचा जा सकता है जब आ, आ, मौसम विभाग और चिकित्सा विभाग के जो तमाम आ, लोग हैं वो आ, लगातार कह रहे हैं कि अगर जरूरी काम ना हो तो इस आ, जो कड़ाके की जो सर्दी पड़ रही है उसमें घर से बाहर ना निकलें, घर पर ही रहें। जी।
ठीक है, बहुत धन्यवाद विष्णु आपका तमाम जानकारी देने।